वेरी गुड बॉर्णिंग श्वेंट्स वेलकम तो अलोफ यू इन माई यूट्यूब चनलल जर्डी क्लासेश मैं आपका होस्ट, आपका मेंटर, आपका टीचर जर्डी सर आपके लिए as usual फिर से एक बैलो जी का टॉपिक लेके आया हूँ जैसे कि मैंने आपसे वादा किया था कि आपके लिए most detailed way में टॉपिक लेकर क्या हूँगा जिससे कि NEET के या CBC के कोई भी questions आपसे रहना जाये तो फिर से मैं fungi kingdom में सबसे पहले मैंने आपको fungi के features बताए लास्ट वीडियो में आप देख रहे होंगे कि मैंने आपको बताया कि fungi में sexual reproduction कैसे होता है आज मैं लेकर के आया हूँ fungi का sexual reproduction in fact type of the sexual reproduction that takes place in fungi तो हम इसके साथ start करेंगे लेकिन start करने से पहले ये कहना चाहूँगा अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगे हो अगर ये informative लगे हो अगर ये आपको important लगे हो और अगर आपको लगता हो कि ये सच में most detail वीडियो है प्लीज आप इसको एक बार देखिए और इसके बाद अगर ये सब factor आपको महसूस हो रहे हो तो प्लीज लोगों के साथ share कीजे like कीजे, subscribe कीजे जिससे की मुझे भी motivation मिलता रहे मैं सभी बच्चों को free of cost quality education और detailed education प्रवाइट करा सको इससे की उन बच्चों का mainly benefit होगा जो की tier 3 cities में रहते हैं छोटे कस्बों में रहते हैं गाउं में रहते हैं लेकिन वो अच्छा perform करना चाहते हैं और ऐसी ही जगह से लोग उठ करके आते हैं जो इस country को serve करेंगे so with this vision, with this mission please आप मेरे इस mission को join कीजे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको share करवाईए right तो start करते हैं अपने topic के साथ में जैसे कि मैंने यहाँ mention कर रखा है यह हमारा kingdom fungi है fungi में सबसे पहले मैंने आपको पढ़ाया fungi के general features क्या होते हैं characteristics क्या होते हैं आगर आपने नहीं देखा तो description box में जाईए और इस video वो देखिए उसके बाद next मैंने आपको बताया asexual reproduction जिसमें type of asexual sports बताये थे और आज हम start करने वाले है sexual reproduction तो देखिए sexual reproduction स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बताना चाहूंगा कि हाइफा जो होते हैं हाइफा दो कटेगरी के होते हैं तो हाइफी में दो तरह के होते हैं एक तो हाइफी में दो हाइफी के बीच में या दो फंगस के बीच में जब sexual reproduction होता है तो एक तो होते हैं homothelic homothelic क्या होते हैं homothelic homothelic वो organism होते हैं या वो फंगस होते हैं जिनमें की generic constitution same होता है और इससे male produce हुआ और दूसरा ये filament है, इससे female produce हुआ, दोनों का genetic constitution different होगा, तो अगर fuse करने वाले male-female का genetic constitution different है, तो हम उन्हें बोलेंगे the reproduction between homothelic fungus, right, दूसरे होते हैं हमारे heterothelic, तो पहले हमारे होगे homothelic, और दूसरा sexual reproduction हो सकता है heterothelic के बीच में, heterothelic, heterothelic क्या होते हैं, heterothelic वो होते हैं homothelic में तो दोनों का genetic constitution सेम था, यहाँ पर दो अलग-अलग filament एक male produce करता है, और दूसरा female part produce करता है, मतलब enthridia या oogonia का production होता है, या किसी तरह के sports का production होता है, gametes का जो fuse करते हैं, तो male और female gametes, दोनों ही अलग-अलग होंगे, दोनों का genetic constitution अलग-अलग होगा, right, तो यहा बीच में भी हो सकता है, right, तो यह हमारी एक basic बात थी, sexual reproduction से पहले, अब आते हैं कितने type का sexual reproduction हो सकता है, right, तो देखिए, sexual reproduction कितने type का हो सकता है, उससे यह पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, it's very important question, तो homothelic, heterothelic के बाद, एक ऐसा भी fungus है, जिसमें की sexual reproduction reported नहीं है, या missing है, अब उसे हम कहते क्या है, और क्यों कहते हैं, यह देख लिजिए, तो देखिए, deuteromycetis, deuteromycetis को आपने पढ़ा होगा, इसे हम लोग कहते क्या है, पूछा जाता है कि fungi imperfecti किसको कहते हैं, deuteromycetis को हम लोग कहते हैं, fungi imperfecti, fungi imperfecti, इसलिए कहते हैं, क्योंकि यह fungi जो है, इसमें stage imperfect है, इसकी sexual reproduction के type या sexual reproduction इस stage में, या इस fungus में, इस group के इस class में, sexual reproduction reported नहीं किया गया है, इसके sexual reproduction करने वाले partner या तो missing है, या वो पाए ही नहीं जाते हैं, इसमें mainly asexual reproduction होता है, इसलिए deuteromycetis को हम fungi imperfecti के नाम से जानते हैं, तो इस question को याद रखेंगे, यह आपके लिए need के लिए बहुत ज़्यादा important question है, fungi imperfecti एक ऐसा है, जिसमें कि sexual reproduction reported नहीं है, अब आते हैं type of sexual reproduction में, तो सबसे पहले type of reproduction के अगर मैं बात करूँ, तो आप देखेंगे, यह planogametic copulation इसको बोलते हैं, planogametic copulation में दो अलग-अलग type के gamete आकर के आपस में fuse करते हैं, fuse करने के बाद सबसे पहले gametes का protoplan फ्यूज होता है, तो सबसे पहले क्या होती है, plasmo gamete, plasmo gamete का मतलब होता है, दोनो gamete fuse हो गए, इनकी walls fuse हुई, उसके बाद protoplasm का fusion हुआ, और protoplasm fuse हो गए, इसको plasmo gamete कहते हैं, उसके बाद male और female की nucleus आपस में fuse हो करके, deploid nucleus का formation करती हैं, और gygo spore या gygoat का formation करती हैं, तो पहले plasmo gamete होती है, उसके बाद nucleus fuse होती है, इसको हम बोलते हैं, केरियो gamete, केरियो gamete होने के बाद nucleus fuse होने के बाद gygo spore का formation होता है, gygo spore एक तरह से gygoat है, and this will be 2N, तो deploid gygo spore का formation होता है, और further फिर से, अगर fungi haploid है, तो reduction division होगा, और नए mycelia या filament का formation होगा, अब ये भी तीन कटिगरी का हो सकता है, अगर दोनों ही gamete physically देखने में एक तरह से हैं, physiologically मतलब motion दोनों में एक जैसा है, दोनों की activity metabolic rate एक जैसी है, तो अगर physically और physiologically एक तरह से हैं, तो दोनों gamete एक जैसे होने की वेए से, इस type को हम बोलेंगे iso gamete, तो planogametic population iso gamete हो सकता है, जिसमें दोनों gamete एक जैसे होंगे, दूसरा होता है anisogamete, anisogamete में क्या होता है, कि physically और physiologically भी दोनों अलग-अलग होते हैं, physically कैसे, male gamete आपका छोटा होगा, female gamete larger होगा size में, और साथ में female gamete less motile होगा, food जादा इसमें accumulate होगा, और protoplasmys का जादा dense होगा, और इसे मोलता है anisogamete, जिसमें दोनों ही gamete different होते हैं, तीसरा होता है U gamete, U gamete में यहाँ पे female motile बिलकुल नहीं होता है, female बहुत large होता है, इसमें food बहुत high ammo quantity में accumulate होता है, लेकिन male बहुत इसके compression में छोटा होता है, और motile होता है, process दोनों में सेम होती है, तीनों में सेम होती है, पहले plasmo gamma, फिर karyo gamma, उसके बाद gyospur का formation, तो यह था हमारा planogametic copulation, planogametic copulation mainly उन फंजाई में होता है, जो aquatic फंजाई होता है, अब आते हैं दूसरे में, gamit angel contact, gamit angel contact में क्या होता है, एक ही अगर यह homothelic हुआ, तो homothelic में एक ही तरह के thallus में male बनेगा, और दूसरी वाली branch में, दूसरे हाइफा में female बनेगा, अगर यह heterothelic हुआ, तो क्या होता है, normally यह homothelic ही होते हैं, अगर यह heterothelic हुआ, तो एक थैलेस में उगोनिया मनेगा और इसको हम बोलते हैं ऐन्थरीडियम, तो यहां पर आप देख रहे हैं, गेमिटेंजल कॉंटेक्ट में, जो आपका ये लार्ज वाला पार्टनर है, इसको हम कहते हैं, ऊगोनियम, उगोनियम, जोकि आपका फीमेल पार्टनर है, ये लार् Anthiridium, right? Anthridium जो होता है, यह आपका male होता है. Male और female मतलब oogonium और anthridium दोनों आपस में पास में आते हैं. यह थोड़ा सा curb says हो आता है. Curb shape होने की वज़य से इसकी wall को penetrate करता है. Penetrate करके एक tube जैसा structure इसके अंदर penetrate कर देता है. ये tube जो penetrate करता है, इसे हम conjugation tube बोलते हैं, तो conjugation tube का formation होता है, तो ये होता है, this is conjugation tube, conjugation tube, conjugation tube का formation होता है, conjugation tube इसके अंदर जाती है, आपने nucleus और protoplanes को release कर दिती है दोनों मिल करके protoplasm मिल जाते हैं मिलने के बाद gyagospore का formation होता है और यहाँ पर मिल करके nucleus fuse हो करके gyagospore बनाती है फिर further वही reduction division या reduction division deployed अगर फंजाई है तो same फिर उससे micellia या hypha का formation होता है अब आते हैं spermatium spermatogamy जो होती है spermatogamy यहाँ पर spermatium के बारे में अगर बात की जाए तो यह spermatogamy में help करता है spermatogamy mainly aquatic species में होती है यहाँ पर यह bottle के neck जैसा एक female partner है इसके upper वाले part को तो इसे हम oogonium कहेंगे और यह यहाँ पर enthridium का function करता है अब देखो oogonium जो होता है इसमें bottle neck shape होता है इस spermatium यहाँ पर male partner है means male की तरह function करता है male gamit की तरह इस spermatium motile नहीं होता है means इसमें fragile जैसा कोई structure नहीं पाय जाता है यह water में swim करते हुए आता है tricogyn में चिपक जाता है फिर plasmo gammy होती है carryo gammy होती है और gyagospur का formation होता है अब आते हैं fourth type में fourth time यह है इसे हम gamit angel compilation कहते है gamit angel compilation में दो एक ही तरह के हाइफा मतलब यह negative negative भी हो सकते है और यह positive positive भी हो सकते है या फिर एक negative और एक positive normally यही state पाया जाता है दो हाइफा एक दूसरे के पास आते है पास आने के बाद दोनों हाइफा में एक bulge out create होता है इस bulge out create होने की वए papilla-like structure create होता है इस papilla-like structure के create होने की वज़े से दोनोँ हाइफा fuse करते हैं और यहाँ पर ये दोनो एक दूसरे को यहाँ से एक septum का formation करते हैं और divide कर जाते हैं एक cell की तरह भी hype करने लगते हैं उसके बाद ये male और female means plus और nucleus दोनों के बीच में plasmo gammy होती है और karyo gammy होती है proto-plans fuse हो जाता है और इस fusion की वज़े से यहाँ पर gyospore का formation होता है gyospore बाद में separate हो जाता है और divide करके नए fungus का formation करता है इसे हम gamitangel compilation कहते हैं और gamitangel compilation में वही enthridia और ugonia का formation होता है इस process को हम लोग gamitangel corporation को इसे हम conjugation के नाम से it's a type of conjugation इसे भी हम conjugation यह gamitangel conjugation भी कहते हैं तो यह conjugation का ही एक type है उसके बाद आते हैं somatogammy somatogammy में क्या होता है दो somatic hypha होते हैं दो somatic hypha में इन दोनों को हम primary mycelium बोलते हैं जो fuse करने वाले हमारे hypha होते हैं इन्हें हम primary mycelium के नाम से जानते हैं primary mycelium एक को हम positive कहते हैं और दूसरे को negative कहते हैं दोनों mycelium आपस में पास पास आते हैं उसके बाद आने के बाद दोनों fuse हो जाते हैं fuse होने के बाद इनमें क्या होता है कि ये die carrier stage हो जाती इसको हम deployed नहीं कह सकते यहाँ पर plasmo gammy तो हो गई देखे यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि plasmo gammy तो हो चुकी है लेकिन carrier gammy नहीं हुई जिसकी वज़े से दोनों nucleus fuse नहीं एक ही protoplasm में दोनों nucleus मौजूद हैं इस stage को हम लोग बोलते हैं die carrier stage die carrier form या die carrier stage को हम बोलते हैं तो यहाँ पर die carrier stage या die carrierotic stage पाई जाती है अब होता क्या है कि दोनों के fuse करने के बाद अब इस तरह के fungi में यहाँ पर यह die carrier बाद में क्या होता है कि plasmo gammy तो हो गई लेकिन carrier gammy डिलेड हो गई इसके बाद finally nucleus fuse हो जाते है diploid stage का formation होता है ऐसे फंजाई में life stage तीन तरह की होती है haplophase, di carrier phase and diplophase तो देखें यहाँ पर क्या है इस तरह के फंजाई जिनमें di carrier stage पाई जाती है या di carrier gammy मिल्ज जो somatogammy को follow करते हैं इनमें एक तो होती है आपकी haplophase haplophase वो जिसमें यहाँ पर haploid mycelium पाई जाते है दूसरी phase stage होती है di carrier phase तो di carrier phase di carrier phase में यह haploid mycelium है यहाँ पर n प्लस n की stage पाई जाती है मतलब दो nucleus एक cell में मौजूद होती है तीसरी stage होती है diplophase या diploid phase to diplophase या diploid phase जिसमें की क्या होता है यहाँ पर यहाँ पर आपकी दोनो nucleus fuse वाती है और gyagos पूर का formation करती है तो यह हमारा last type था तो इसमें 3 stage पाई दयाती है याद रखिएगा di carrier phase क्या होती है यह भी याद रखिएगा यहाँ पर plasmo gammy takes plate but it is carrier gammy is delayed तो यह हमारे 5 type थे sexual reproduction के फंजाई में फंजाई में इतने ही type का reproduction होता है hope कि आपको concept clear हो गएगा okay so thank you guys watching my youtube channel JD classes please आप से मैं फिर से request करता हूँ अगर आपको मेरी बात informative लगा हो अगर आपको concept clear हो पा रहे हो तो please like कीजे share कीजे subscribe कीजे क्यूं? क्योंकि knowledge जितनी बाटी जाए उतनी ही बढ़ती है thank you so much